केंद्र सरकार ने प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना PMMVY दो दशमलव शून्य लागू कर दी है। इस योजना का मकसद गर्भवती और स्तनपान कराने वाली माताओं की सेहत में सुधार करना है। इसके साथ ही महिलाओं को आर्थिक प्रोत्साहन के जरिए कुपोषण के असर को कम करना है। क्या है ये योजना? वहीं मेडिकल ट्रीटमेंट और दवा खर्च से जुड़े फाइनेंशियल समस्याओं को भी कम करना है। यह योजना गर्भवती महिलाओं और स्तनपान कराने वाली माताओं के लिए सरकार की ओर से चलाई जाती है। इस योजना के तहत इन महिलाओं के अकाउंट में हर साल पाँच हजार रुपये मुहैया कराए जाते हैं। यह पाँच हजार रुपये तीन किश्तों में दिए जाते हैं। ऐसे मिलती है किस्त। प्रेग्नेंट महिला को इस योजना के तहत रजिस्ट्रेशन के समय एक हजार रुपये की पहली किस्त दी जाती है। छठे महीने के कम से कम एक प्रसवपूर्व जांच कराने के बाद दो हजार रुपये की दूसरी किस्त दी जाती है। आखिरी में बच्चे के जन्म के रजिस्ट्रेशन के बाद दो हजार रुपये की तीसरी किस्त दी जाती है। किन महिलाओं को मिलता है फायदा? इस योजना का वो महिलाएं फायदा उठा सकता है जो दैनिक वेतनमान पर काम कर रही हैं। इसके अलावा जिन महिलाओं की आर्थिक स्थिति बेहद कमजोर है वो अप्लाई कर सकती हैं। इस योजना का मुख्य मकसद गर्भावस्था के दौरान मजदूरी में हुए नुकसान को कम करना है। क्या आय प्रमाण पत्र लगाना जरूरी? अप्लाई करते समय आय प्रमाण पत्र लगाना होता है ताकि महिला की फाइनेंशियल स्थिति का वेरिफिकेशन किया जा सके। इस योजना का फायदा उन महिलाओं को नहीं मिलता है जो किसी भी केंद्रीय या फिर राज्य सरकार के उपक्रम एंटरप्राइज से जुड़ी हुई है। इस आर्थिक मदद के मिलने से गर्भवती महिलाओं को आराम करने का समय मिल जाता है। क्या मातृ स्वास्थ्य पर प्रभाव? PMMVY पहल का भारत में मातृ स्वास्थ्य पर काफी प्रभाव पड़ा है। इससे गर्भवती महिलाओं और स्तनपान कराने वाली माताओं के लिए मेडिकल ट्रीटमेंट और देखभाल की सुविधा मिलती है, जिससे कुपोषण में कमी आई है। इसके अलावा इस योजना के जरिए वित्तीय प्रोत्साहनों ने गर्भवती महिलाओं और उनके परिवारों पर वित्तीय दबाव में कमी आई है।